तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप थ्रेड पाइपिन कैसे बना सकते हैं यह देखे यह धागा है और यह रोल मिलता है 30-35 रुपे का लगबग और काफी सारा इसमें यह धागा होता है और यह हमें पटियां कट कर लेनी होती है और यह थोड़ा सा इस्टैचेबल होनी जरूरी है और एक इंच चोड़ी है पट्टी कट करनी पड़ती है और यह है सिंगल बूट तो यह सिंगल बूट आता है 40 रुपे का लगबग तो यह आपने खरीदना है क्योंकि जब थ्रेड पाइपिन बनाते हैं तो इस वाले बूट से यह नई बनती है क्योंकि सिलाई इसकी बिलकुल जड़ में चलानी पड़ती है वो मैं दिखा देता हूं अभी तो यह बूट हम चेंज करेंगे और इसकी थोड़ी सैटिंग बना लेनी होती है ताकि यह बिलकुल सुई के बराबर आ सके यह देखे इसको थोड़ा और इधर कर लेते है तो यह देखे सबसे पहले हमने क्या करना होता है धागे को हमने इस तरह से ऐसे रखना होता है और यह इतना सिर्फ यह इतना मार्जन लेना है एक इंच की चोड़ाएगी पट्टी कट करने के बाद हमने इसको इस तरह से रखना है देखे लगाने के बाद फिर ऐसे लगानी है से लाई वो बादगी बात है और बिल्कूल इसके सटा के बिल्कूल इसकी जड़ में हमने लगानी है यह धागे की बिल्कूल जड़ में ठीक है तो यह ऐसे इसको खींच के इसको औरे पट्टी को खींच के हमने सिला लगानी है जड़ाई से देखे तो यह देखे पाइपिन कितनी बारीक बन रही है झाल जड़ाई जड़ाई तो देखे फ्रेंड इस तरह से यह बना लेनी होती है अब है हमने क्या करना होता है यह जो मार्जन है इसको दबाने के लिے देखे इस तरह से एक सिलाई यहाँ पे लगेगी उससे पहले हमने क्या करना है यह बूट चेंज कर लेना है और जो पहले बूट लगावा था नॉर्मल वाला अब हमने इस मार्जन को ऐसे दबाते हुए सिलाय लगाने देखें तो फ्रेंड्स यह देखें यह पूरी हमने रेडी कर ली है अब हमने इसको लगाना कैसे होता है वो भी आप जान लीजे तो देखें जैसे सपोज करें यह कपड़ा है यह नैक है यह कहीं भी आप इसको यूज करें तो देखें जिदर यह मार्जन वाली साइड है यह कच्ची साइड इधर फ्रेस है तो इधर से देखो कच्ची वाली साइड को दबाना है जिदर हमने अभी भी सिलाय लगा यह देखें इसको ऐसे रखना है ऐसे देखें बिल्कुल ऐसे रखके और इसको सटा के लगाना होता है किसी भी नैक में आप लगाएं किसी भी डिजाइन्स में तो यह हर तरफ गुम जाती है हर पैच पर गुम जाती है यह देखें यह देखे तो इस तरह से यह है लगानी होती है किसी भी पैच में किसी भी नैक में आप किसी भी तरीके से इसको आप गुमा सकते हैं यह हर पोजिशन में गुम जाती है ठीक है क्यूंकि औरेब कटी ही है और इस्टेशेवल होती है औरेब तो ठीक है फ्रेंडस आपने सीखा कि piping कैसे बनाई जाती है और कैसे उसको यूज किया जाता है लगागे तो वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक जरू कीजिए और अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरू दबाएं ताकि जब भी मैं कोई वीडियो प्लोड कर उसकी जानकारी आपको तुनल पिल सके तो ठीक है फ्रेंड्स बाई बाई